पाकिस्तान रिटेलियेट करने का सोचेगा नहीं पाकिस्तान रिटेलियेट करेगा पाकिस्तान कोई और दूसरा रास्ता नी होगा लोग पाकिस्तान ने कर दिया है रिटेलियेट और यह है पाकिस्तान का वो मिसाइल और यह देखके हम लोग का अर्णव गौसमी बोल रहे ह सूली पर चढ़ा दिया तो पाकिस्तान अब टिंडियों को आतंकी बना कर दोस्तों कि क्या आतंकियों के बाद भारत में टिंडियों वाली साजिश कर रहा है पाकिस्तान भारत को धंकी देने वाला पाकिस्तान क्या टिंडियों से हार गया है अब ये सुनके पाकिस्तान के प्रधानवन जी क्या वोल रहा है हो भाई मारो मुझे मारो मारो मुझे मारो मारो नहीं यह मजाक हो रहा है एक सेकिंड यार मजाक और नब गोस्तेयामी का बात कि यह रहा तिड्डियो का सरदर का बया है क्या बाते कर रहे हैं अबे चाले जब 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 अभी मैं मस्तर प्राय किया हुआ खाना खाएगा यह यह क्या पीडू खाना मस्तर इसलिए अपने पूरा खा लिया यह राजस्थान गुजरात और MP होके यह टिड्डी के जुन्ट पहुंच है यूप में और यह सुनके फरमर्स का हाल अब यह और नव गौसामी भी ना अच्छा मजाक कर लेते हैं असली हकिकात की बात जो है यह टिडिया आया है दूर रेगिस्तान से इस्टर्ण अफ्रिकन जो डेजार्ट है उस एडिया से एक केनिया ओमान इरान और पकिस्तान के इंडिया में इंट्री क्या है राजस्ता और गुजराट के थ्रू पकिस्तान के पास अतना अउकात का है कि इंडिया को आँख दिखा दे और इंडिया को इंडिया के उपर हला बोल दे तो यह एक्चुली क्या हुआ था वो जो डिजार्ट जो रेगिस्तान जो रिजियन है वो डिजार्ट लोकास्ट का नेटीब प्लेस होता है वहीं पर लोग ब्रीट करते हैं और उसके बाद वेजिटेशन का तालास में इधर उदर फैल जाते हैं इस बार क्या हुआ वो जो इस्टर्ण अफ्रिकन जो डिजार्ट जो रिजियन है इथियोपिया सुमालिया वहाँ पर बारिश हो गया था क्योंकि उसके बगल में है एरवियंसी और एरवियंसी के डिप्रेशन के वज़ासे वहाँ पर एक साइक्लोन के वज़ासे उस जग जून बना लिया था जब यह लोग जून बना लेता है तब यह लोग सुलिटरी फेज से ग्रेगरियस में बदल जाते हैं और यह लोग का लाइफ साइकल देखेंगे तो लाइफ सेकल में एक मादा जो लोकस्ट होते है वो 60-80-100 तक भी अंडा दे सकते है उसके बाद यह जो हॉपर फेज या नीम वह निकलता है उसके बाद यह लोग सौलिटरी फेज में रहते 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 हैं जब दुसरे लोकस्ट के साथ इन लोग का मुलाकात होता है जो जून आ जाता है तब यह लोग सरीर में हर्मोनल चेंज आता है और यह लोग को उड़ जाता है ग्रे लगता यानि कि लोग रिप्रॉडक्शन ज्यादा करने के लिए ज्यादा तदाद में खाना ढूरने के लिए इधर उदर फैल जाते हैं और इस बार क्या हुआ था कि बेव बेंगल में जो आमफान साइक्लोन के वज़ा से जो हवा का हवा जो रूख मोड लिया था वो पुरफ के और आया था तो यह लोग पैसिव फ्लायार होता है यानि कि हवा यह खुद उरना पसंद नहीं करते हवा में भर करके हवा के उपर चरके यह लोग दुसरे जो पेस्टिसाइड हो यूज करके इन लोग को मारा जा सकते या रोका जा सकते